हेलो गाइज, आप लोग कैसे हो? और आप लोगों को gyandeep coaching center में आपका बहुत स्वागत है। गाइज, gyandeep coaching center का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल जिसके थ्रू आप लोग क्लास अटेंड कर रहे हैं वो ramnagar में शुरू हुआ है और ramnagar में सबनी रोड के विश्वकर्मा मंदिर के जस्ट सामने वो स्थित है और वहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट आकर क्लास कर रहे हैं। तो गाइज, आप लोगों को हम बता दें कि आप लोग ऑफलाइन और ऑनलाइन क्लासेज अटेंड कर सकते हो। तो आप लोगों को आज 10th class का और फर्स्ट चैप्टर जो रियल नंबर है उसका कुछ हिंट्स जो यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम है उसको मैंने इससे पिछले क्लासेज में बताया हूँ। गाइज, आज हम उसका एक्सरसाइज करेंगे, एक्सरसाइज 1.1। तो उस क्वेश्चन को देखते हैं कि उस क्वेश्चन क्या है और कैसे हम उसको सॉल्व करेंगे और यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम के थ्रू उसको सॉल्व करेंगे। तो गाइज देखिए, आपका फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है 135 और 225, ठीक है। निम्नलिखित संख्याओं का hcf ज्ञात करने के लिए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग कीजिए, ठीक है। यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन है 135 और 225। तो गाइज देखिए, इसको हल करते हैं हम। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन को हम हल करते हैं 135 और 225 को, ठीक है। इसका क्या करना है, hcf निकालना है, ठीक है। वो किसके थ्रू निकालना है, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम। गाइस, इससे पिछले class में मैंने आपको बताया था यूक्लिड विभाजन, विभाजन एल्गोरिथम जो होता है वो होता है a equal to B Q plus R. उसमें मेंशन मैंने किया था कि ए जो होगा, ए और बी दो आपको नंबर दिए हुए होंगे। जैसे आपको बता दें हम कि कोई भी नंबर 80 और 20, ठीक है, ये दो नंबर में, दो नंबर में आपको यहाँ पे जो बड़ा होगा, ठीक है, उसको हम ए मानेंगे और जो छोटा होगा उसको क्या करेंगे, बी मानेंगे, ठीक है। सेम टू सेम यहाँ पे भी देखिए, यहाँ पे 135 क्या हो जाएगा, इसको बी मान लिए और इसको ए मान लिए, ठीक है गाइज। तो आप यहाँ पे अब लिखिए, अब यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से। क्या लिखना है यहाँ पे, A equal to B Q plus R, A equal to B Q plus R जो सूत्र है यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का। तो गाइज इस थ्योरम पे इस जो नंबर आपको दिया हुआ है, जो वैल्यूएशन यहाँ पे दिया हुआ है, उसको क्या करेंगे, यहाँ पे पुट करेंगे A equal to B Q plus R पे, ठीक है। अब यहाँ पे रखते हैं हम ए, इसको क्या माने, ए मान लिया हम 225 को और बी 135। गाइज जो भी अंक आपको दिया हुआ होगा, जो भी आपको डाटा अगर क्वेश्चन में दिया हुआ है और उसमें पूछ रहा है hcf निकालने के लिए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करना है, तो उसमें आपको ए जो बड़ा नंबर उसमें दिया हुआ है, उसमें बड़ा जो डाटा होगा वो आपको ए मानना होगा और जो छोटा उसको बी, तभी तो आप उसमें डिवाइड कर पाओगे। तो गाइज यहाँ पे देखिए ये क्या किए, ये 225 को मान लिए, अब देखिए 135, बी क्या है 135। अब इसमें देखिए क्यों क्या है, इसमें फैक्टराइज करना है, क्या है इसमें फैक्टराइज करना है। जैसे 225 को हम 135 से भाग देंगे तो क्या करेंगे, यहाँ पे एक होगा तो 135 होगा और यहाँ पे कितना आएगा, 5 में से 5 गया 0 और ये 2 में से 3 नहीं जाएगा तो एक ये हासिल लेगा, 12 में से 3 गया 9, कितना बचा 90। तो इंटू वन, वन से गुना हुआ तो क्या बचा यहाँ पे आपका नब्बे, नब्बे शेषफल है, क्या है 90 शेषफल है, तो यहाँ 90 हो जाएगा, ठीक है गाइज। अब फिर इसको देखिए, जब तक आपका शेषफल यहाँ पे कंडीशन है 0 से बड़ा और बराबर होना चाहिए आर और उससे बड़ा होना चाहिए बी, उससे बड़ा होना, होना चाहिए बी, ठीक है गाइज। तो 0 से बड़ा और बराबर होना चाहिए आर और उससे बड़ा होना चाहिए बी, तो आर से बड़ा बी का वैल्यूएशन होना चाहिए। तो देखिए 135 इक्वल टू, अब देखिए अब क्या करना है, हम 90 जो है ना आर यहाँ पे उससे करेंगे, हम उसको फैक्टराइज करेंगे तो गुने। अब देखिए 135 में हम अगर आर 90 से भाग दे रहे हैं तो कितना होगा 190। अब देखिए क्यों हम 1 से कर रहे हैं, क्योंकि 90 दूना अगर करेंगे तो 180 हो जाएगा, जो 135 से ज़्यादा है। अगर इसको 135 से इंटू टू करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा तेरह दूना छब्बीस और 270 हो जाएगा, ठीक है। तो इस वजह से हम क्या किए, एक से गुना किए, यहाँ भी एक से ही गुना होगा, ठीक है। तो एक मत में ही जाएगा, नब्बे एकम नब्बे, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 45, क्या होगा 45। अब देखिए यहाँ पे into one plus forty five. फिर गाइज अब देखिए पैंतालीस को क्या, सॉरी नब्बे को, फिर यहाँ पे क्या, जो भी यहाँ पे नंबर आएगा, जो भी नंबर आएगा उसे क्या करेंगे हम, अब यहाँ पे जो आपका शेष बचेगा वो शेष को फिर इसमें क्या करेंगे, फैक्टराइज करेंगे। तो देखिए पैंतालीस दूना नब्बे प्लस जीरो। अब यहाँ पे जब पैंतालीस दूना नब्बे हो गया तो उसमें क्या करेंगे, देखिए नब्बे में जब पैंतालीस से भाग देंगे तो पैंतालीस दूना नब्बे, अब क्या हो गया, कट गया। इसका मतलब क्या आया, शेष आपका जीरो आया। तो यहाँ पे देखिए शेष जीरो आ गया। तो इसका आप बताइए आप कि इसका <clears throat> hcf क्या होगा। अब देखिए now hcf of 135 and 225 equal to 45। तो क्या हो जाएगा, 135 और 225 का hcf क्या हो जाएगा, 45 हो जाएगा। तो गाइज आप अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। उसके बाद में हम नेक्स्ट क्वेश्चन जो एक सौ छियानवे और दो अड़तीस हज़ार दो सौ बीस है उसको देखेंगे हम। देखिए इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे देखिए एक सौ छियानवे और अड़तीस हज़ार दो सौ बीस, ये आपका प्रश्नावली एक पॉइंट एक का दूसरा नंबर क्वेश्चन है, फर्स्ट का दूसरा नंबर क्वेश्चन है, एक सौ छियानवे और अड़तीस हज़ार दो सौ बीस। ठीक है, इसका क्या करना है, हमें hcf निकालना है और इसमें यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करके, यूक्लिड थ्योरम जो है उसका प्रयोग करके क्या करना है, हमें एक सौ छियानवे और अड़तीस हज़ार दो सौ बीस का hcf निकालेंगे। तो चलिए देखते हैं हम, हल यहाँ पर हो गया। अब देखिए यहाँ पे क्या करेंगे हम, इसमें अब बताओ आप क्या मानेंगे, हम ए किसको मानेंगे, बी किसको मानेंगे। अभी अभी आपको बताए हैं हम कि ए उस डेटा को मानना है, उस वैल्यूएशन को मानना है जिसका वैल्यूएशन क्या है, ज़्यादा है। ठीक है, तो अब एक सौ छियानवे और अड़तीस हज़ार दो सौ बीस में कौन सा ज़्यादा है, अड़तीस हज़ार दो सौ बीस है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, अब देखिए लिखेंगे यहाँ पे नाउ, या आप लिखिए जो भी है, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से।
A equal to B Q plus R. अब यहाँ पे ए हम इसको माने हैं तो ए का वैल्यूएशन पुट करेंगे अड़तीस हज़ार दो सौ बीस इक्वल टू एक सौ छियानवे। अब देखिए, अब यहाँ पे अड़तीस हज़ार दो सौ बीस क्या है, ये वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा है। और फिर इसको क्या करेंगे हम, फैक्टराइज करेंगे। क्या करेंगे, फैक्टराइज करेंगे। अब देखिए यहाँ पे फैक्टराइज कर रहे हैं, अड़तीस हज़ार दो सौ बीस को अगर एक सौ छियानवे से हम भाग करेंगे तो देखिए hcf निकालने के लिए यही होता है कि एक बार में उतना से भाग दो जितना कि इसका शेषफल जो आए इससे क्या है, कम आए। क्या है, इससे कम आए आपका इसका शेषफल, ठीक है। <clears throat> तो इससे क्या करेंगे हम, देखिए ये 195 में क्या हो जाएगा, 195 से 195 से जब ये गुना होगा 196 में तो ये क्या आ जाएगा, अड़तीस हज़ार दो सौ बीस आ जाएगा डायरेक्ट। तो गाइज यहाँ पे देखिए 196 इंटू 195 प्लस जीरो, जब आप गुना करोगे 196 से 195 तो अड़तीस हज़ार दो सौ बीस ही आएगा। तो गाइज यहाँ पे क्या हो जाएगा, hcf अड़तीस हज़ार दो सौ बीस एंड 196 का कितना hcf होगा, 196 ही होगा, ठीक है। hcf अड़तीस हज़ार दो सौ बीस का और एक सौ छियानवे का hcf कितना हो जाएगा, 196 हो जाएगा। अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो कि नेक्स्ट इसका क्वेश्चन है थर्ड नंबर आठ सौ सड़सठ और दो सौ पचपन का hcf निकालना है। तो गाइज उसको हम देखते हैं, ठीक है। तीसरा नंबर है। अब देखिए छात्रों आठ सौ सड़सठ है और दो सौ पचपन का hcf निकालना है। तो गाइज फिर वही करेंगे जो हम इस क्वेश्चन में किए हैं। इसमें क्या मानेंगे, ए कौन है और बी, इसमें चूज करेंगे। ए आपका जो ज़्यादा वैल्यूएशन है उसको ए मानेंगे और जो ज़्यादा कम है उसको क्या करेंगे, बी मानेंगे। तो गाइज अब वही जो प्रक्रिया है उसमें भी लगाते हैं। नाउ यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से, A equal to B Q plus R, यहाँ पर इसको ए माने हैं, इसको क्या किए हैं, बी माने हैं। तो आठ सौ सड़सठ का जब आप ए मानोगे तो आठ सौ सड़सठ का जब आप फैक्टराइज करोगे, जब इस पे यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम के प्रमेय पे जब रखोगे आप, तो यहाँ पर देखिए दो सौ पचपन, अब देखिए आठ सौ सड़सठ को में दो से पचपन से भाग देने पर कितने में कितने से गुणा किया जाए कि आठ सौ सड़सठ के समथिंग उसका वैल्यूएशन आ जाए। तो गाइज यहाँ थ्री से करेंगे तो कितना आएगा, पाँच तीन पंद्रह, पाँच तीन पंद्रह, एक सोलह का छः, हाथ में लगा एक और तीन दूना छः एक सात, सात सौ पैंसठ आया। तो कितना आ जाएगा एक इसका, दो जीरो एक सौ दो, एक सौ दो क्या आया, आर आया, इंटू थ्री प्लस एक सौ दो। गाइज अब देखिए यहाँ पे फिर अब दो सौ पच सॉरी दो सौ पचपन है ना, यहाँ पे दो सौ पच्चीस लिख दिए थे, दो सौ पचपन है। अब यहाँ पे क्या है, दो सौ पचपन इक्वल टू क्या हो जाएगा, अब एक सौ दो को लाए, एक सौ दो गुने और दो सौ पचपन है तो एक सौ दो को अगर दो गुना कर दिया जाए तो दो सौ चार हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, एक सौ दो गुने दो प्लस इक्यावन, ठीक है, दो सौ चार और इक्यावन तो कितना हो गया, दो सौ पचपन हो गया। अब देखिए नेक्स्ट इसका एक सौ दो है, अब इसको क्या करेंगे, इक्यावन इंटू टू प्लस जीरो। अब आर यहाँ पे क्या आ गया, जीरो आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे जीरो से बड़ा और बराबर होना चाहिए आर, उससे बड़ा होना चाहिए बी। तो गाइज यहाँ पे आर क्या आ गया, जीरो आ गया, और इस वजह से इसका hcf क्या हो जाएगा, hcf ऑफ आठ सौ सड़सठ एंड दो सौ पचपन इक्वल टू कितना आ जाएगा, इक्यावन। आठ सौ सड़सठ और दो सौ पचपन का hcf क्या होगा, इक्यावन होगा। आप इसका स्क्रीनशॉट लेना हो तो आप ले सकते हो। गाइज बहुत ही सिंपल तरीके से इसे बता रहे हैं, जो लड़का नहीं जानता है मैथ का, अगर वो ए बी सी डी भी नहीं जानता है तो कोचिंग में आए और वहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से बताया जा रहा है और उसे पढ़ें, ठीक है। आप ऑनलाइन भी दे सक देख सकते हो और अच्छे नंबर ला सकते हो आप अपने बोर्ड एग्जाम में, ठीक है गाइज। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं आपका कि सेकंड नंबर क्वेश्चन आपका क्या है।
तो गाइज आपका सेकंड नंबर क्वेश्चन आपके ब्लैक बोर्ड पे है। गाइज यहाँ देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या बोल रहा है कि दर्शाइए कि कोई भी धनात्मक विषम पूर्णांक सिक्स क्यू प्लस वन या सिक्स क्यू प्लस थ्री या सिक्स क्यू प्लस फाइव के रूप में होता है, रूप का होता है, जहां क्यू कोई पूर्णांक है। तो गाइज अब यहाँ पे देखिए क्यू कोई पूर्णांक है तो क्यू को हम वन भी मान सकते हैं, दो भी मान सकते हैं, थ्री भी मान सकते हैं, कुछ भी मान सकते हैं हम, ठीक है। तो आते हैं हम इस पे क्वेश्चन पे, इसके सॉल्यूशन को देखते हैं, हल है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे कुछ आपको सपोज करना पड़ेगा। आ, माना कि ए कोई धनात्मक विषम पूर्णांक है, ए कोई धनात्मक विषम पूर्णांक है जहां बी क्या है, बी बराबर छः। हमें क्या करना है, six Q plus one, six Q plus two या सिक्स क्यू प्लस फाइव के रूप में लाना है। तो बी इक्वल टू छः मानेंगे है। तो यूक्लिड विभाजन, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग से, यूक्लिड विभाजन का प्रयोग नहीं प्रमेय, सॉरी, यूक्लिड विभाजन का प्रमेय से, ठीक है, यहाँ पे a equal to B Q plus R क्या होगा, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रमेय से a equal to B Q plus R. तो गाइज आप देखिए यहाँ पे इसके कंडीशंस है कि जीरो से बड़ा और बराबर होना चाहिए क्या, आर उससे बड़ा होना चाहिए बी। तो देखिए बी यहाँ पे छः है तो इससे इसका मतलब है बी से क्या होना चाहिए, छोटा आर होना चाहिए। तो आर हम क्या करेंगे यहाँ पे, आर जीरो एक दो तीन चार या पाँच, ये वैल्यूएशन होगा आर का। अब देखिए इसको हमें क्या करना है, इसके जैसा लाना है, इसको क्या करना है, दर्शाना है कि six Q plus one, six Q plus three और सिक्स क्यू प्लस फाइव क्या है, एक धनात्मक विषम पूर्णांक है, ये हमें क्या करना है, दर्शाना है। तो गाइज अब चलिए देखते हैं, आर का अगर वैल्यूएशन जीरो रखते हैं तो क्या होगा, अब देखिए ए इक्वल टू, अब बी क्या है, छः है, तो छः क्यू प्लस जीरो क्या आएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, सिक्स क्यू हो जाएगा। अगर क्यू यहाँ पे बोल रहा है, क्या बोल रहा है, क्यू कोई पूर्णांक है, अगर क्यू का मान हम, क्यू का मान अगर वन रख रहे हैं तो छः गुने एक क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा, जो क्या है, सम संख्या है, सम धनात्मक पूर्णांक है, ठीक है। तो गाइज इसे लिखने की ज़रूरत नहीं है। अब देखिए <clears throat> आप इसको अगर r बराबर वन मानते हैं तो अगर देखिए यहाँ पे a के वैल्यूएशन यहाँ पुट करेंगे r का, तो सिक्स क्यू प्लस वन हो जाएगा, जो क्या होगा, अगर क्यू का मान वन रखते हैं तो आप छः गुने एक तो छः हो जाएगा, प्लस एक क्या हो जाएगा, सात होगा। तो ये क्या है, विषम है, विषम हो गया। सेम टू सेम are का मान दो रखे तो ए बराबर सिक्स क्यू प्लस दो होगा, वो क्या हो जाएगा, सम हो जाएगा। आर का मान अगर तीन रखे तो a equal to six Q plus three जो विषम है, आर का मान चार रखे तो a equal to six Q plus चार जो सम होगा, आर का मान पाँच रखे तो a equal to six Q plus पाँच होगा। क्या है, सिक्स क्यू प्लस पाँच जो क्या है, विषम है। देन, देन तब हम पाते हैं है कि six Q plus one, six Q plus three, six Q plus five क्या है, धनात्मक विषम पूर्णांक है। क्या है, धनात्मक विषम पूर्णांक है। Six Q plus one, six Q plus three और सिक्स क्यू प्लस फाइव, ठीक है। यहाँ पे दर्शाना है, जब इसका वैल्यूएशन जब हम पुट किए, हम इसको माने ए कोई धनात्मक विषम पूर्णांक है। अब यहाँ पे क्वेश्चन में आपको दे रखा है कि सिक्स क्यू प्लस वन, तो बी यहाँ पे क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे जब कंडीशन है यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम, जब उसका प्रमेय जब हम लिखेंगे यहाँ पे a equal to B Q plus R, तो यहाँ पे कंडीशन होता है कि जीरो से बड़ा और बराबर होना चाहिए आर, और बी से क्या होना चाहिए, छोटा होना चाहिए। तो बी यहाँ पे छः है तो आर क्या होगा, जीरो एक दो तीन चार और पाँच ही तक होगा। अब जब आर का वैल्यूएशन यहाँ पे रखते जाएंगे और देखते जाएंगे, और यहाँ पे एक और चीज़ दिया हुआ है कि क्यू क्या है, क्यू कोई पूर्णांक है, आप एक भी मान सकते हो, दो भी मान सकते हो, पाँच भी मान सकते हो। तो ये चीज़ें क्या है, यहाँ पे आप रखोगे जब, तो ये six Q plus one, six Q plus three और सिक्स क्यू प्लस फाइव ये क्या होंगे, यहाँ पे अपने आप शो करने लगेंगे कि हाँ ये धनात्मक विषम पूर्णांक है। तो गाइज मैथ को ना एक, एक म्यूजिकल तरीके से पढ़ो। तो गाइज अगर <clears throat> आप नए हैं चैनल पे तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और जो बेल आइकन दबाना मत भूलिए, ताकि जो भी आपके क्लासेज होंगे वो आप पे नोटिफिकेशन सबसे पहले जाएगा, जहाँ पे आप देख सकते हो। और गाइज एक बार ज़रूर आए यहाँ हमारे कोचिंग सेंटर में, gyandeep coaching center जो सबनी रोड के बगल में है ramnagar में, ठीक है। तो आप वहाँ पे आइए और बहुत सारे ऐसे <clears throat> वहाँ पे गिफ्ट जो दिए जाएंगे, आप अच्छे Mark's लाएंगे और अच्छा Mark's जब लाएंगे आप तो वहाँ पे आपको एक सुनहरा अवसर मिलेगा गिफ्ट देने का, ठीक है गाइज। आपको बहुत सारे गिफ्ट मिलेंगे जब आप अच्छे Mark's लाएंगे तो, और प्रोत्साहित भी किया जाएगा आपको आगे पढ़ने के लिए। तो thank you, thank you very much. तो गाइज अब जो प्रश्नावली 1.1 का 2 नंबर क्वेश्चन आपका प्रूफ हो गया। अब जो बचे हुए क्वेश्चंस है उसके अगले class में बताया जाएगा। और गाइज आपको पहले ही बता दिए हैं हम कि ये अल्टरनेट आएगा, आपका क्लासेज होगा, 4 दिन तक मैथ होगा और 3 दिन तक आपका इंग्लिश क्लासेज चलेंगे। गाइज अगर आप स्पीकिंग कोर्स करना चाहते हो तो मोस्टली आपको ज़रूरी है कि हमारे कोचिंग में आइए और आपको इतना बढ़िया से स्पीकिंग किया कराया जाएगा कि आप सोच भी नहीं सकते हैं। तो आप ज़रूर एक बार पढ़ा रहे हैं वहाँ पे, आपसे विनम्र अनुरोध है। Okay, thank you, thank you very much.